ओम्शी परमात्मने नम्हाँ आप सभी को मेरा प्यार भरा स्ने भरा साधर प्रणाम मैंने अपनी किसी भी वीडियो में आज तक कभी कोई एडिटिंग नेके लेकिन ये पहली बार ऐसा होगा कि मैं एक छोटी सी क्लिप बना के और अपनी जो वीडियो डालूँगे इसमें उसे एडिट करूँगी और उसका कारण ये है कि मैंने जो भी इस वीडियो से पहले वाली जो वीडियो डाली थी उसमें मैंने इंद्रुदेव से कहा था कि इंद्रुदेव कुछ तो तरस खाईए अब तो परस जाईए और मेरे ये कहने के थोड़ी दिर बादी बहुत बारिश होई थी जम के और हर मनुशे के जीवन में रोज 24 घंटे में एक पल ऐसा आता है कि हमें खुद पता नहीं होता कि हमारे बात हम जो भी कहते हैं सत्य हो जाते हैं कि सरसुति का निवास बाणी में आता है एक पल के लिए और बस मैंने आपको यही कहने के लिए बात अपने आपके समक्ष में रख रहे हूं यह एडिटिंग करूंगे मैं इस क्लिप को कि अपने मुँ से हमेशा अच्छा बोलिए मीठा बोलिए और पवित्रता रखे अपनी बाणी के अंदर अगर हम अपनी बाणी को पवित्र रखेंगे तो सरसुती माता तब रहेंगे मारी बाणी में अन्यथा नहीं रहेंगे पहले के लोगों के जो सब कुछ कहते हो थे वो अगर किसी को आशिरवाद दें वो सत्य हो जाता था अगर शाब दें वो सत्य हो जाता था उसका मुख जगह में तो रहेंगे नहीं और दूसरा मैंने आपसे क्या कहना है कि अपने मुझसे कभी भी मैं फिर दुबारे रिपीट कर वें अपनी बात को कि अपने मुझसे हमेशा अच्छा अच्छा बोलें रोज एक पल के लिए आप पे जीवन में भी खिशन आएगा और आप करके देखी उसी कि जब आप अच्छा अच्छा बोलेंगे तो क्या पता क्या चमतकार होज है आपकी भी सब बाते भगवान फोरन सुन लें और जरूर सुनेंगे और इंद्रदेव को भी मैं एक बार धन्यवाद देना चाहते हूं और भारत के नहीं बलकि पूरी दुनिया कि जहां जहां विभिन खेतर ऐसे हैं कि जहां पर बहुत सूखा पड़ा रहता है मैं उनसे प्राटना करते हूं क्या पता फिर सुन लें भगवान मेरे कि वहां पर भी अपने वर्शा से आप सब को त्रिप्त कीजिए अन्य धन्य जोब वर्शा होईगी तो अन्य पैदा होंगे अल्ड़ बेस्ट ओम शी पर मातने नम्हां आज मैंने अभी थोड़ी देर पहले एक वीडियो बनाई है और उसमें मैंने इंदिल देव से कहा कुकि बादल आये हैं और आते हैं और चले जाते हैं तेरा दून में भी इस वार हद हो गई है कि वर्शा होने कही नाम बादल आते हैं चले जाते हैं और हमें उपसाहिट करके और कहते हैं बता है और मैंने आज वीडियो बनाई और अभी मैं डालूँगी आपको तभी यकीन आएगा मैं अभी तोई देर में उसे डालूँगी चार्जिंग खतम है क्योंकि फोन में और ये देखे कितनी बारिश हो रही है तोड़ी तेर पहले मैंने बनाई चुगी और कहा था उसमें कि हे इंद्रदेव अब तो तरस खाईए कुस तो अब तो बरस दाईए और वो मैंने कहा था मेरे भाईसर में वो मुझे घर से बेजते हैं जितनी भी वीडियोज बेजते हैं थोड़ा इधर आते हूं मेरे पर बारिश की बहुत पानी आ रहे है ये बेखे कितना बारिश पानी देखे तो वो मुझे जितनी वीडियोस भेज में यह पोर्च के नीचे आगी हूँ मैं और इधर बरामदा भी है तो पारिश में आगी तो घर से भेज में वो बना-बना की फूलों की और उन्होंने भी मुझे थोड़ी दिनों पेले एक बेजी ते और लिखा था उसमें कि इन दे जिस तो तलस खाये, अब तो बरस जाये, कि हो नीडी थी भारिश और मैंने उस दिन दापको थोड़ी तो गुंदा बांदे हुईथी जो मैंने कहा था तो लेकिन मैंने भाहिस से पुछा है तो कहरे लगे नहीं यहां तो नहीं, मैंने तो हमारे यह तो हूई है गुंदा कि इतना तुफान आ रहा है और मैंने अभी इंज देव से कहा कि अब मत आप चले जाएगा क्योंकि बहुत गनेरे बादल थे तो मैंने तो अब मत जाएगा बरस की जाएगा और यह देखिए और आज को तो हर चीज नैट पर पता चल जाती है पता कर लीजिएगा पता चल जाएगा कि हाँ खुल के बारी जो है देरे दुन्बे वहाँ आज वह अहाँ ऐसे मौसम में कैसे कैसे गाने याद आ रहे होंगे एक तो वह है लो गारी जत बरसत तो सावना यह वह गाना और ब कि अब इनमें हर्याली आएगे कितना भी पानी देदें हम क्यांने कितना भी पानी देदें जो एक वैसा पानी होता है जो हमारे घर में आते है नलो में उनसे पौधह में जानि प्राणै रहु आते हा यह चाहिस पूली पॉली प्रक्षि से आते हैं बहुत हर्य घर्वाली हो दोगी हुजती है अए जूम रिया मस्तीन है रहे जो बेल है यह डू है आएजी खर Dalotasan दो जो मैंने बताई दिन उनकी यह आप और इसमें जो फूल ने अभी आज चुके थे लेकिन मैंने वीडियो ने बनाई चुके यह वर्षा की दिनों में इसमें बहुत अच्छे फूल आते हैं इसको लिए बेल में इसको भी आते हैं उसके बहुत निर्फ़द करते हैं पर्या लौन शुद्ध रहेगा तो भर्याली भी रहेगे तो हर्याली कितने भी पॉदे लगायांगा प्रिया वजंद नहीं दुआएं दुआ चगर गंदगी है तो उस तरह से पॉदे नहीं प्रंदेंगे जैसे की पन अपने चाहिए, वो सामने एक पेड़ देखी, वो काट जे था क्यांकि बहुत बड़ा हो गया था, ये गला, इसमें देख रहे हैं, अब ये मनी प्रान के पत्ते, मैं जूम करके दिखा था, देखी कैसे गर्मी के कारण जुलज गया है, जबकि पानी डेली जलते हैं, मुझ देखेगा, और आपको एक सलहाद हो जिनके घर में ये वाले पेड़ होता है, ये खजू टाइप के पेड़ होता है, और इनका कुछ नहीं बनता, कोई फरनीचर वगरा, कुछ नहीं बन चकता है, ये देखे आप, इसके बारे में मैं बताओंगे, मैंने इने क्या सलहाद इसके क्या करना है, इन्होंने इसके इसके इस्तेमाल किया तो मैं आपको फिर करने बताओंगे, जो ध्यान से पूछेंगे मुझे तो बताओंगे, ये देखे, आहाँ, मौसम ठंड़ा होगे है, अज रजाई निकल जाएगे, तेहरे दून की शमाः की जिन, ये इस तो ख आपका बहुत बहुत दन्यवाद इंद्रदेव, आपका बहुत बहुत दन्यवाद, आप ऐसी क्रिपा करते रहे हैं, और देरदून में तो करी थी अपने क्रिपा, जिन शहरों में वर्शा नहीं हो रही, उन्हें भी कर दीजी, जगा थोड़े सी अपने बोचा, करना, मनुश्यत हो, सब कैसे गर्मी से जुलस रहे हैं, और कितना भी कर लें, ठंडे पे, पदार पी लें, कुछी कर लें, वह बात नहीं आती, जो आपकी वर्शा हैं से ठंड़क आती है, देखिए, आज हमारी रजाई निकल जाए गया, मतलब पतली वाली, जही पुरी अगर मैं बाहर जाओंगी स्वोन को लेकी तो पानी पढ़ जेगी और मैं चाता लेके नहीं आगी उंदर से लेकी आना करना, तो मैं क्लियर दिखा सब्से, कोशिश करते हूं थोड़ा, पौदो का हाल क्या कर पास आज़ाई आज़ाई पर वेश्वड पर बहुत पिक्चर बनी है आप तो पते ही है एक वह आया सावन स्लूम के, है ना? यह देखे, पेड देखे है कैसे फूछ हो गाए यह देखे, डालिया कैसे कुछी से जोम रही है, निरत्य कर रहे है जैसे पेड यह देखे, अम्बूद कपेड कर रहे है जैसे लाइट म्यूजिक चल रहा है और दीरे जो करते है, अच्छा सा लाइट सा म्यूजिक और दीरे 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 कर रहे है कपल डांस भी करता है कि यह दीरे, यह दीरे की शाखाई कर रहे हैं से लिए गरिजद गरिजद की शाखावन आई गरिजद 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 की शाखावन आई अब मैं अपने शब्तों को सोचने की यहीं भी राम दूँ और फिर मैं मिलूँगे आपसे कोई नई बाब लेगा धन्यवाद